पता है कुछ मूवीज़ ऐसी होती है जो लेट कमर्स के लिए बिल्कुल भी नहीं बनी हुई होती है। या आई I mean mean, जो भी लोग लेट आते हैं ना किसी भी मूवी को देखने के लिए, जब जा रहे हो तुम लोग, तो अब अगर लेट जा रहे हो तो प्लीज़ ऐसा मत करो, क्योंकि आप खुद का तो एक्सपीरियंस ख़राब कर ही रहे हो पर दूसरों का भी कर रहे हो यार। पता है इतनी इतनी चिढ़ मचती है ना मुझे जब मैं ऑलरेडी मतलब किसी भी मूवी को जाना है, किसी भी शो के आधे घंटे पहले वहाँ पर चली जाती हूँ just to get relaxed and you know उस मूवी का पूरा मज़ा लेना है, और फिर बीच बीच में ऐसे टॉर्च ले लेकर पूरा पूरा आंखों के अंदर उनको घुसेड़नी है वो पूरी लाइट और पूरा मज़ा किरकिरा कर देते हैं। बट एनीवे, इन सब लोगों के लिए एक स्पेशल ट्रीटमेंट है ऊपर जाने के बाद और वो उनका उनका देख लेंगे। बट फिलहाल मैं सबसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, प्लीज़ किसी भी मूवी के लिए लेट मत जाइए, सब लोग टाइम पे जाइए। एनीवे, मैं ऐसी मूवी के बारे में बात करूँ जिसके शुरुआत के पंद्रह मिनट और आखिरी के पंद्रह मिनट में पूरे मूवी का सारांश छिपा हुआ है। Yes, you have guessed it right, क्योंकि ऑलरेडी मैंने टाइटल में नाम देखे रखा है, राइट। <laughs> मैं बात कर रही हूँ Kantara के ही बारे में। अब आप लोग बोलोगे कि गायत्री, Kantara के बारे में तो ऑलरेडी तुमने रिव्यू दे दिया है, राइट, और इतना बढ़िया रिव्यू दिया है जिसका रिस्पॉन्स मुझे इतना अमेजिंग मिला है। सो सारे मेरे साउथ इंडियन व्यूअर्स को वड़क्कम, थैंक यू, शुक्रिया, आई लव यू ऑलरेडी. पर अब दूसरा पार्ट बनाने की ज़रूरत, वैसे मैं ना इस मूवी की इतनी बड़ी फ़ैन हो चुकी हूँ कि मैं ज़िंदगी भर इसके पूरे सौ के सौ पार्ट्स बना सकती हूँ इस मूवी का रिव्यू देने के लिए। पर क्योंकि वो पहला पार्ट था रिव्यू का और you know मुझे शॉर्टेस्ट वीडियो बनाने की जल्दबाजी में बहुत सारी चीज़ों के बारे में इन डिटेल में नहीं बता पाई, तो इसीलिए ये वीडियो स्पेशली Kantara के लवर्स के लिए है। और you know पूरी मूवी में बहुत सारे ऐसे लफ्ज़ों का इस्तेमाल किया गया है जो शब्द हमारे लिए, हमारे लिए मतलब जो साउथ इंडिया से बिलोंग नहीं करते हैं, हमारे लिए वो काफ़ी नए हैं और उनका मतलब समझने के लिए थोड़ा सा रिसर्च मुझे करना पड़ा। और जब मैंने रिसर्च किया, ट्रस्ट मी, मुझे उन सभी शब्दों की और मूवी की गहराई कुछ और ज़्यादा महसूस हुई। बात करते हैं इस मूवी में इस्तेमाल किए गए सबसे पहले वर्ड के बारे में, जो है तुलुनाडु। अब बेसिकली Kantara इसका मतलब तो सबको पता है, Kantara मतलब एक गूढ़ जंगल, एक रहस्यमय जंगल, मिस्टीरियस फॉरेस्ट, राइट। पर Kantara इसका इस्तेमाल कन्नड़ा में भी बहुत बार यूज़ किया गया है और यक्षगणा में भी बहुत बार इसको इस्तेमाल किया गया है। अब यक्षगणा मतलब क्या? यक्षगणा बेसिकली एक ट्रेडिशनल थिएटर है जो कन, कन्नड़ा में, कर्नाटका में बहुत सारी जगह पे ऑलरेडी डेवलप किया गया है और बहुत ही खूबसूरत इसका एक स्वरूप है और इसके बारे में और डिटेल में आपको वीडियोस सारी जगह पे इंटरनेट पे मिल जाएंगे। बात करते हैं तुलुनाडु इसके बारे में, तो बेसिकली तुलुनाड तुलुनाडु ये जो है ये केरला और कर्नाटका के बॉर्डर पे एक जगह है कंबाइंड, जिसको एक प्रपोज स्टेट कहा जाता है। वहाँ के जो लोग हैं उनको तुलुवा बोला जाता है और वो जो भाषा बोलते हैं वो तुलु भाषा बोलते हैं। तो बेसिकली ये पूरा मूवी जो है तुलुनाड कल्चर पे बना हुआ है। अब इस पूरी मूवी में दो दैवास के बारे में बात की गई है, एक है पंजुरली और एक है गुलिगा। अब पंजुरली मतलब क्या? तो बेसिकली एक divine spirit of a male wild boar, मतलब एक जंगली सुअर है और उनकी पवित्र आत्मा है। अब इस पूरी मूवी में वराह रूपम का ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिवाइन सॉन्ग है जो हम सभी ने सुना है और मैं पर्सनली इसकी बहुत ज़्यादा फ़ैन हूँ इस सॉन्ग की। मैं रिपीट मोड पे फ़िलहाल इसको सुन रही हूँ। तो बेसिकली प्रभु श्री विष्णु जी का ये तीसरा अवतार है सुअर के रूप में उन्होंने तीसरा अवतार, मतलब वराह बोला जाता है संस्कृत में, तो उसके रूप में उन्होंने अवतार लिया था। तो पूरी मूवी में ये दिखाया गया है कि ये जो ट्राइबल लोग हैं, जो कम्युनिटी के लोग हैं, जंगल के जंगल में रहते हैं और इसकी वजह से उनकी जो फसलें होती है, जो जंगली सुअर होते हैं वो बर्बाद कर देते हैं। तो इसीलिए काफ़ी सारे सालों पहले किसी ने सोचा होगा कि क्यों ना हम इन्हीं के आत्माओं का पूजन करें, इनके सामने नम्र हो जाए, नतमस्तक हो जाए और इनसे ही हम लोग प्रार्थना करें कि आप प्लीज़ हमारे जो धान है उनको नष्ट ना करें। और ये इतनी पवित्र भा, भावना लेकर, ये आस्था लेकर बेसिकली पंजुरली इनको पूजा जाता है। अब बात करते हैं गुलिगा के बारे में। तो गुलिगा मतलब क्षेत्रपाला, बेसिकली एक रेक्टेंगुलर शेप के एक पत्थर को एक किसी मंदिर में ना रखते हुए एक जंगल में बीचों बीच कहीं पे किसी पेड़ के छाव के नीचे रखा जाता है और उसको कुछ नहीं, सिर्फ दो आंखें बनाई जाती है हाथ से ही और उनकी पूजा की जाती है और उनसे ये दरख्वास्त की जाती है गुलिगा जी से। वो कोई भगवान का रूप नहीं होते, पर वो एक माध्यम होते हैं जिनके थ्रू हम लोग उनसे बात कर सकते हैं, भगवान जी से बात कर सकते हैं। प्लीज़ करेक्ट मी अगर मैं कुछ गलत कहीं पे कुछ मेरी तरफ से कुछ पोर्ट्रे हो रहा है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में मुझे मेरी गलतियाँ सुधार सकते हैं, please. I will be very much okay with it. So basically Kshetrapala ji से दरख्वास्त की जाती है कि uh, जहाँ पे आपकी ये uh, इस पत्थर की हम लोग पूजा कर रहे हैं, इसके इर्द गिर्द सारे जगह का आप ध्यान रखें और हमारी रक्षा कीजिएगा। तो बेसिकली इतनी पवित्र सारी you know local tribal community, जो जंगल में रहने वाले सीधे सिंपल से लोग हैं, उनके ज़िंदगी का जो एक साल भर में एक त्यौहार की तरह मनाया जाता है वो होता है भूता कोला, इसको दिखाया गया है। एंड भूता कोला का मतलब होता है, भूता मतलब पास्ट में गए हुए जितने भी आत्माएं हैं और कोला मतलब उनको पूजना। तो इसके पहले पास्ट में जिन जिन किसी के भी आत्माएं जा चुकी है उन सभी को पूजना मतलब भूता कोला होता है। और इसके जितने भी वीडियोस सारे मैंने बहुत सारा रिसर्च करने के बाद मुझे सारी चीज़ें पता चली एंड मैं बहुत ज़्यादा फैसिनेटेड हो चुकी हूँ already. I am still getting goosebumps right now, but yes.
अब ये सारी चीज़ें जो आस्था से रिलेटेड इस मूवी में दिखाई गई है बहुत ही ऑन पॉइंट है और बहुत ही कन्विंसिंग और बहुत ही सेटिस्फाइंग लगती है। अब बात करते हैं इस मूवी के क्लाइमैक्स के बारे में। Rishab Shetty जी ने जो क्लाइमैक्स दिया है वो इसके सौ साल पहले भी कभी नहीं हुआ था, आज भी ये सिर्फ अभी हुआ है इन्हीं के मूवी के साथ, और मुझे नहीं लगता इसके आगे भी सौ साल में कोई वापस ऐसा कोई परफॉर्मेंस दे सकता है। ये बस हो गया है, you know, कुछ ऐसे अजूबे होते हैं जो बस हो जाते हैं, इसके बाद में इसी की तरह और कोई नहीं खुद कर सकता। खुद Rishab Shetty भी मुझे नहीं लगता वो कर पाएंगे, क्योंकि उन्होंने खुद बहुत सारे इंटरव्यूज़ में कहा कि वो एक पॉजिटिव, एक अलग ही एनर्जी वो सब लोग फील कर रहे थे सेट के ऊपर, जहाँ पर उन्होंने वो पंद्रह मिनट का क्लाइमैक्स दिखाया गया है। और मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगी, still it's a no spoiler review. मैं चाहती हूँ ये मूवी अभी भी है थिएटर में, मैं चाहती हूँ आप अभी भी फैमिली को लेकर इस मूवी का मज़ा ले सकते हैं थिएटर में जान जाकर, क्योंकि ये मूवी वैसी नहीं है जो आप टेलीविज़न पे या ओटीटी पे देख पाओ। अब आखिर में एक और चीज़ मैं एक्सप्लेनेशन देना चाहूँगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में मुझे पूछा था कि अरे तुमने 4.5 स्टार्स क्यों दिए, एक और मतलब आधा मार्क और दे, दे दिया होता तो तुम्हारे घर का क्या जाता बेसिकली। बट मैं उसके पीछे का रीज़न मैं आप सभी लोगों को बताना चाहती हूँ कि you know हम सभी लोगों ने हिंदी माध्यम में वो मूवी देखी, मतलब Hindi Dubbed Version देखा है, और क्योंकि डब्ड वर्जन देखा तो बहुत you know sometimes बहुत बार ऐसे होता है, बहुत बार क्या हर बार ऐसे होता है कि कोई भी जो एक्चुअल ओरिजिन में बनाई गई मूवी है, जब भी उसका uh, कोई डब्ड वर्जन निकलता है तो वो बस अस्सी से नब्बे प्रतिशत तक ही उस मूवी को ट्रांसफ़र कर सकते हैं भाषा के स्वरूप में। और यहाँ पर भी बिल्कुल वैसे ही हो रहा है, क्योंकि डब्ड वर्जन में वॉइस ओवर के uh, सही चुनाव ना करने की वजह से बहुत सारे ऐसे साइड कैरेक्टर्स हैं जिनके साथ हम लोग इतनी ईजिली कनेक्ट नहीं कर पा रहे। फॉर एग्जाम्पल किशोर,
तुम्हारी इस नौटंकी की वजह से जंगल के जानवरों को तकलीफ हो रही है, समझ में नहीं आता तुम्हें?
नौटंकी सुना क्या तुम लोगों ने? <laughs> जानवर और पंछियों ने कंप्लेंट की है क्या?
Kishore is such a great actor I must say, और उन, उन्होंने उनके उनके इसके पहले भी बहुत सारे अमेजिंग काम हमने देखे हैं अलग अलग मूवीज़ में, आ, पर क्योंकि Hindi Dubbed Version में आ, हमने उनको देखा तो बहुत सारी जगह पे मैं उनके कैरेक्टर के साथ रिलेट नहीं कर पाई। और ये कोई फ्लॉज नहीं है, बहुत कम टाइम पीरियड में आ, उनको Hindi Dubbed Version में मूवी को रिलीज़ करना था, इस, इसलिए आ, ये सारी चीज़ें हुई। Still we can't blame the movie like I said already, but yes after all ये मूवी हमारी संस्कृति, हमारी कल्चर, वो भले हमारा महाराष्ट्र का नहीं है, पर मुझे लगता है कि पूरे भारत भर में हम सभी लोग बहुत ही आस्तिक हैं और अपने अपने धर्म के प्रति हमारे दिल में बहुत ज़्यादा सम्मान है और उतना ही सम्मान दूसरों के धर्म के प्रति भी है, और इसीलिए इस मूवी को ज़्यादा से ज़्यादा हमें सपोर्ट करना है। और जस्ट क्रॉस योर फिंगर्स, मैं चाहती हूँ इस मूवी को ऑस्कर तक लेकर जाना है। Yes, so this was all about this review again, and बताइएगा मुझे और कुछ अगर आपको सुनना है, देखना है, जानना है अलग अलग मूवीज़ के बारे में, तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा ज़रूर। मैं आऊँगी अगले रिव्यू के साथ। Till then, peace out.